बूर्णिंग प्लास नाइन आज हम देखेंगे स्वास्त रक्षा यह आपका पार्ट टू स्लेबर्स में यूनिट टू है स्वास्त रक्षा में बच्चों व्यत्तिकत स्वास्त संस्थाएं प्रशासन में स्वास्त संस्थाओं का क्या योगदान है उन्हें क्या सेवाएं दे रखी है इसके अत्रिक्ट बच्चों स्वास्त रक्षा में वायू उसकी शुदता उसका दीवन में क्या महत्र होता है या समवातन व्यस्था के बारे में देखेंगे फिर आता है पर्यावरण यानि व्यप्तिगत्व स्वचिता और पर्यावरणी स्वचिता के बारे में बात करेंगे प्रदूशन क्या होता है इसके क्या किते प्रकार है और इसका मानों जंचिमन पर क्या प्रभाव पड़ता है इसके तरिक्त बच्चो अश्यदु वायू और उससे उत्पन होने वाले रोग इनसे हानिया इत्यादी के बारे में इस पार्ट में हम देखेंगे यह जो आपको सेकेंड यूनिट है उसमें हम देखेंगे तो सबसे पहले देखते हैं कि स्वास्ट रक्षा में विक्तिकत स्वास्त का क्या अर्थ है तो विक्तिकत स्वास्त क्या होता है बच्चो यह आप लोग ने 6 से लेकर के 8th हर क्लास में यह चर्चा की जाती है यह चैप्टर दिया रहता है कि स्वास्त क्या है और विक्तिकत स्वाचत किसे कहते हैं यह आप पिछले क्लास में देख चुके हैं और आपको यह पता भी होगा बच्चो यह स्वास्त क्या है स्वास्त यानि शरीर का निरोग रहना बच्चो आपको पता ही है कि स्वास्त कर्थ है कि शरीर का निरोग रहना या रोगों से मुक्त शरीर ही स्वास्त शरीर कहलाता है बच्चों स्वास्त अगर आपका अच्छा है तो स्वास्त शरीर में ही स्वास्त मन निवास करता है ये अरस्तु ने कहा है जो कि अरस्तु के रुसार स्वस्त शरीर में ही स्वस्त मन का निवास होता है और बच्चों आपका स्वस्त ही आपके सबसे बड़ी दौलत है 21 जून को योगा दिवस, अंतराश्ट्री योगा दिवस मनाया गया था और योगा एक ऐसा माग है जो आपको स्वस्त रखता है योगा आपके मस्तिश्क और शरीर का मिलन कराता है उनका विले कराता है, आपके बुद्धी का विकास करता है आपके शरीर को हस्ट पुष्ट करता है तो सौस्त रहने में योगा की महत पूड भूमी का होती है बच्चों सौस्त शरीर जैसा कि हम पहले बता चुके हैं कि सौस्त शरीर का अर्थ है शरीर का निरोग रहना शरीर का रोगों से मुक्त रहना अगर हम स्वस्त रहते हैं तो हम अधिक कारे को शल होते हैं और हमारा विकास होता है वेक्तिगत स्वचता आपने पहले भी देखा होगा कि हम लोग नियमित इस्नान करते हैं तो वेक्तिगत स्वचता के बारे में धियान रखते हुए अपने शरीर को साफ करते हैं जिसे हम स्वस्त रहें स्वास्त रहने के बच्चों क्या उपा हैं या आप पता ही है कि नियमित दिन चर्या नियमित दिन चर्या में क्या होता है आप सुबा उठ रहे हैं आप ब्रश कर रहे हैं अपने शरीर का अस्नान कर रहे हैं अपने आकना, कान, बाल, शरीर, वस्त, इत्यादी को साफसुत्रा कर रहे हैं अपने आसपास के वातावरण को या अपने रून को साफसुत्रा कर रहे हैं ये सब क्या है? स्वास्त रहने का एक मार्ग है इसके अतरक्ति बच्चों स्वस्त रहने के लिए मादग पदातों से भी बचना चाहिए यानि ऐसे पदात जिससे शरीर के विकास में प्रतिकूल प्रभाव पड़े अनुपूल प्रभाव ना पड़े ऐसे पदातों से बचना चाहिए बच्चों स्वस्त रहनी के कुछ नियम भी होते हैं, तो स्वस्त रहनी के क्या नियम है, अभी हमने आपको बताया, वयाम करना, वयाम के क्या-क्या, आपके को वयाम से आपको क्या-क्या, लाब मिलता है, या भी हमने आपको बताया, कि आपका मन, मस्ते क्यों, सब एक जुठ होकर आपके शरीप का विकास करता है इसके नियंग वियान करिए और परियाप्त नेद्रा लिजे विश्राम करिए कथा संतुलित अहार अहार का जीवन में बहुत महत्तु होता है बच्चों यदि हमने संतुलित अहार लिया है या हम जो हमारे शरीप के विकास के लिए उप्यूक्त है उससे हम स्वस्त रहते हैं तो आज हमने देखा कि स्वस्त की क्या पज़वशा होती है शरीप का रोगों से मुक्त रहना या निरोग शरीप स्वस्त शरीर कहलाता है, स्वस्त शरीर अधिक कारकुशल होता है, वह अधिक सुखी रहता है, और उस शरीर से हम अधिक से अधिक सेवा दे सकते हैं, हम अधिक सेवा देंगे, तो हम हमाई अर्थवरस्था भी अधिक अच्छी होगी, हमारा परिवार संपन्य रहेगा, और हमारा समाज हमसे सुखी रहेगा, और हम इस प्रकार राश्ट के निर्मारक व्यक्ति कहलाएंगे, बच्चो अब देखते हैं स्वस्त शरीर के क्या लक्षन होते हैं, अगर हमारा शरीर स्वस्त है, तो हमारा उचित विकास हो रहा है, यानि हमारी हाइट सही है, हमारा बेट सही है और हमारा दिल दिमाग सही से काम कर रहा है हम ठक नहीं रहे हैं, हमें ठकान नहीं मैसुस हो रही है इसके अत्रिक्त हमारा शरीर या मास पेशिया सु संगठित है संग वे हमारा शरीर और मन मस्तिक सब सही कारे कर रहा है और समवेगात्मक रूफ से भी हम इस्तिर हैं हम समाज में सब के साथ समानजस से स्थापित करने कुशल है और इसके अतरिक्त हमारी आँख, तवचा और बालों की चमक बरकरार है हमारी आँख, तवचा, बाल, चिकनी और चमकदार है तो हम कह सकते हैं कि शरीर स्वस्त है अंटता हम ये देखते हैं कि स्वस्त शरीर अधिक फूर्तिला होता है और सूर्ति रहती है उसमें कार करने में कुशल रहता है मन प्रसन रहता है, अगर हम प्रसन मन से कोई कार करते हैं तो हम सफल रहते हैं और हमें समय पर भूप लग रही है, अगर हम समय पर खाना ग्रेहन कर रहे हैं, आहार ले रहे हैं, तो हमें परियाप्त उजजा मिल लही हैं, हम कारिकरने में सक्षम हैं, और इस प्रकार से हमारी कारिकुशलता औरों से अधिक होती है यहांनी एक स्वस्त शरीर की कारकुशलता एक रोग युक्त शरीर से भिण होती है CPU स्वस्त शरीर अधित कारकुशल होती है वच्चो इसके बाद हम देखेंगे स्वास्त को प्रभावित करने वाली क्या कारक होती है कारत स्वास्त को प्रभावित-करने वाले कारत मेरा रहन-सहन कैसा है ? अगर हम समया एंब तो हम्हें स्वास्थ्ון भी हमारे स्वाhouse को प्रभावित करता है हम सुष्ट रहते हैं हमारा पोशर कैसा है हमारा आहार कैसा है यानि हमारे आहार में सभी पोशक तक मिल रहे हैं अगर हम संतुलित आहार लेंगे तो हमारा सुष्ट अच्छा रहेगा और हम अपने आपको रोगों से बचाएंगे जिसे COVID-19 का दौर है तो इसमें कहा जा रहा है कि आप अपनी immunity बढ़ाईए अपनी प्रतिरोधक छंता बढ़ाईए अपनी प्रतिरोधक छंता बढ़ानी के लिए हमें संतुलित आहार लेना चाहिए जिससे हम रोगों से या संक्मित होने से बच सके नशीले प्रधातों के सेवन से अपने आपको बचाना चाहिए और जनसंख्या नियतर पर भी दियान देना चाहिए बच्चों अगर एक परिवार में दस बच्चे हैं और एक ही मुख्या कमा रहा है तो ऐसी परिवार को संतुलितास अहार देपाना मुश्किल हो जाता है तो अगर हमारी जनसंख्या कम रहेगी संद्ध बच्चे हैं परिवार कम ग्लिक जितना अपत्रशा ला रहा है तो सब को अच्छ से अच्छा खाना पीना देन सकता है उनके रहन साइंपयां पर थ्यान दे सकता है उनके विकास पर ध्यान दे सकता है तो सर चंसांथ्या को भी हमें नियंत्रत लखना चाहिए यहश्य को प्रभाविज करने वाले कारक हैं हैं फिर समाजिक कुरूतिया यानि समाजिक कुरूतियां का मpl़ब है कि जो पहले से प्रपणायं चली आ- पुरकर करम करम कि उसको हमे अपने बुद्य को इस्तेμाल करके उन कुरूतियों का अंत कर ना चाहिए जैसे बाल विवा या बेमेर विवा कर दिया गया इससे क्या होता है ना केवल शरीर रोग रस्त होता है बलकि मन और मस्तिव भी रोग रस्त हो जाता है अगर आपका मन प्रिसंद नहीं है आपका मस्तिव से इसे कार नहीं कर रहा है तो आपका शरीर अपने आप रोग रस्त ह तो यह सारे कारक हैं जो स्वस्त को प्रिभावित करती हैं इसके तरिक्त बचों व्रतिगत स्वच्टा जैसे कि हमने उपर बिताया था कि स्वच्ट रहने के क्या उपाए तो तो स्वच्ट और स्वच्टा का घनिश संबन्ध होता है यानि अगर आप स्वच्चता पर ध्यान देंगे तो आप अपने स्वास्त पर ध्यान देने के लिए आपने पहले ही पढ़ाऊगा ये सबसे पहले नियमित इसलान करना है नियमित शौच जाना है अपने शरीर को साफ सुत्रा रखना है अपने आँख नाक कान बाल नाखूं उत्यादी की सफाई पर ध्यान देना है वस्तरों को साफ सुत्रा रखना है और संतलिक आहार लेना है ये सब यानि स्वच भोजन ग जाएगी के टाडू जाएगी जिसे आप बीमार पढ़ जाएगी तो ये सारी बातें आपके व्यक्तिगत स्वचता के अंतरगर्थ आती है और अगर आप व्यक्तिगत स्वचता पर धियान दे रहे हैं तो आपके स्वचत पर धियान दे रहे हैं और स्वचता और स्वचत का अगर आप स्वस्त रहना चाहते हैं तो आप स्वच रहे हैं ठीक है बच्चों आज के इस क्लास में इतना ही आपका एक होमग हम दे रहे हैं कि 21 जून अंतराश्ट्री योगा दिवस पर आपको 10 लाइन लेखना है अंतराश्ट्री योगा दिवस कब से मनाया जा रहा हैं? 2015 में सबसे पहले अंतराश्ट्री योगा दिवस मनाया गया इसका decision 2014 में लिया गया और 2015 से योगा अंतराश्री योगा दिवस 21 जून को मनाया जाता है इसका विकास योगा का विकास भारत से हुआ और ये हमें निरोग रखता है हमारे शरीर को स्वस्त रखता है तो नियमित व्याम करते रहने से हमारे शरीर लोगों से दूर रहेगा औ और हम स्वस्त रहेंगे तो बच्चो आपका ही homework है कि आप योगा अंतराश्री योगा दिवस पर दस लाइन लिखेगा और हमको दिखाईएगा ठीक है बच्चो इसके तरीक तो दो question note कर लिए पहला क्या है विक्तिकत स्वस्त से आप क्या समझते हैं या स्वस्त रहने की क या उपाह हैं विक्तिकत स्वस्त hack सामेओं कि रहे हैं कि विक्तिकत स्वस्ता पर निभर करता हैन। अगर आप 물ियमे Hemet दिन चर्या में भागीदारी कर रहे हैं अपनी इसनान कर रहे frozen के अपनी साफ सफाई अपनी वस्तोर पर उसकी सफाई पर dھیयान दे रही हैं चंतलित अहां ले रहे हैं तो आप स्वास्त रह सकते हैं तो स्वास्त रहने के यह उपाए हैं उसका आंसर लिएगा कोशन हम फिर से बोल ले हैं व्यक्तिगत्य स्वास्त से आप क्या समझते हैं या स्वास्त रहने के क्या उपाए हैं इसका आंसर आप लिख लिएगा दूसरा कोशन स्वास्त का क्या लक्षण होता है या स्वास्त शरीर का क्या लक्षण है बच्चों यह हमने बताया है आपको स्वास्त शरीर का क्या लक्षण है उचित्विकास सुसंगर्ट इत्मास्पेशियां संहरिगात में प्रूप से इस्थित्व होना और समान जैसे स्थापित करना और आपका शरीर, यानि आख नाख तांसाव आपका चमकदार और शिकना है, आप कार कुशल है, आप में एनरजी है, आप ठक नहीं रहें, तो यह सब अच्छे स्वास्त की निशानी है, यह स्वास्त रहने का लक्षा है, तो यह दोनों कुशन बच्चों करके हमें दिखाई की की?